दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे फेफड़ों को मजबूत करने के लिए आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इस वीडियो को ज़रूर आप पूरा देखें। इस कोरोना महामारी में यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। GyanVid Nuskhe को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कोरोना वायरस इंसान के फेफड़ों को ख़राब कर देता है, उसके बाद इंसान की मौत हो जाती है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मरने वालों की रिपोर्ट बताती है कि यह वायरस फेफड़ों को कितनी तेज़ी से खराब करता है। सांस लेने में भी तकलीफ होती है और परेशानी तो बड़े बुजुर्गों में काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ऐसे में अगर आप अपने फेफड़ों को मजबूत करना चाहते हैं तो आपको कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, कौन सी डाइट करनी चाहिए जिससे कि आपके फेफड़े मजबूत बने रहें, आइए जानते हैं। नंबर वन, अखरोट। दोस्तों, अखरोट में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। डाइट में रोजाना एक मुट्ठी अखरोट शामिल करने से आपको फेफड़ों की समस्या से निजात मिलेगी, साथ ही सांस लेने की दिक्कत में भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। अगर कोई अस्थमा से परेशान है तो उनको भी काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। नंबर दो, फैटी फिश। जिस मछली में फैट की मात्रा ज़्यादा होती है उसका सेवन फेफड़ों के लिए लाभकारी होता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है, तो आप फैटी फिश को भी सेवन कर सकते हैं। नंबर तीन, सेब। हेल्दी फेफड़ों के लिए रोजाना आपको सेब यानी एप्पल का सेवन करना चाहिए। इसमें विटामिन्स होते हैं जो कि फेफड़ों को हेल्दी बनाए रखते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक फेफड़ों के लिए vitamin E, C, beta carotene और खट्टे फल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी माने गए हैं, तो ऐसे में आप इन फलों का सेवन कर सकते हैं। Number four, broccoli. दोस्तों, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ब्रोकली फेफड़ों के लिए काफ़ी फायदेमंद है और काफ़ी कारगर है। ब्रोकली फेफड़ों के अलावा शरीर में ह्यूमन सिस्टम को भी अच्छा करता है। नंबर पाँच, पानी। दोस्तों, पानी पीने से भी आपके फेफड़े स्वस्थ बने रहेंगे। हर दिन छः से आठ गिलास पानी पीना चाहिए। ये फेफड़ों को प्लोरीफाई करता है और रोगों से दूर रखता है। इसके अलावा आप बीन्स खा सकते हैं। बीन्स खाने से भी आपके फेफड़े मजबूत होंगे। और अब जानते ही आपको कौन सी चीज़ों से दूरी बनाए रखनी है। सबसे पहले तो आपको शराब का सेवन बिल्कुल नहीं करना है। शराब या फिर नशीली चीज़ें जो कि फेफड़ों को डैमेज करेगी। इसके अलावा धूम्रपान, गुटखा, तंबाकू, इसका सेवन आप ना करें, यह आपके फेफड़ों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। इसके अलावा आपको नियमित रूप से डेली वर्कआउट करना चाहिए। वर्कआउट आपको ज़रूर करना है, इससे आपका शरीर स्वस्थ बना रहेगा। आज के GyanVid Nuskhe की इस वीडियो में हमने जाना है फेफड़ों को मजबूत करने के लिए आपको कौन सी चीज़ें खानी चाहिए। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।